अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Kanza's cooking world. कैसे हैं आप सब? आज मेरे किचन में बन रही हैं बहुत ही मज़ेदार सी Chicken Sticks. तो Chicken Sticks बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ हो रहे हैं, सबसे पहले हम वो नोट डाउन कर लेते हैं और फिर इसे बना लेते हैं। 300 ग्राम मैंने बोनलेस चिकन ले लिया है और इसको मैंने क्यूब्स की शेप में कट कर लिया है। उसके बाद मेरे पास है गार्लिक पेस्ट 2 टेबलस्पून, नमक है हाफ टी स्पून, गरम मसाला पाउडर 1 टेबलस्पून, चिली फ्लेक्स 1 टेबलस्पून और कौरमा मसाला 1 टेबलस्पून है मेरे पास, और ब्रेड क्रम्स है मेरे पास कोटिंग के लिए। तो चलें बनाते हैं। सबसे पहले हम चिकन को कर लेंगे मैरिनेट। तो इसके अंदर मैं डाल दूंगी ये जो मेरे पास था गार्लिक पेस्ट और ये सारे जो मसाले थे, सिंपल सी है रेसिपी बिल्कुल। इन सबको हम मिक्स कर लेते हैं और बस ये हमारी मैरिनेशन कंप्लीट हो जाएगी। आप चाहें तो इसके अंदर कुछ और मसाले भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं बहुत सिंपल से बना रही हूँ, डेट्स वाई मैंने सिर्फ यही ऐड किए हैं। मैंने ले ली है एक स्टिक और इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ चिकन के क्यूब्स जो हमने मैरिनेट करके रखे थे। आप इसके ऊपर जितने मर्जी क्यूब्स लगा सकते हैं, बस इसे थोड़ा फासले से रखें ताकि ये जो हमारा चिकन है अच्छे से फ्राई हो जाए और ये गल भी जाए। इसके ऊपर अभी कोटिंग भी होगी, अभी हम इसे पहले बना लेते हैं और बना बना कर रख लेते हैं। इसी तरह ही मैं सारे स्टिक्स पर लगा लूँगी चिकन क्यूब्स और उसके बाद हम इसे करेंगे फ्राई। फ्राई करने के लिए पहले हम लोग लेंगे, जैसे कि आपको पता है, अंडा और साथ लेंगे ब्रेड क्रम्स, उसकी कोटिंग करेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। अभी हम इसे बनाकर रख लेते हैं। देखिए सारी Chicken Sticks रेडी हैं। अब इस पे करते हैं कोटिंग। कढ़ाई में मैं ऑयल ले रही हूँ जिसके अंदर हम फ्राई करेंगे Chicken Sticks को। मैं ले रही हूँ ब्रेड क्रम्स और ब्रेड क्रम्स लगा रही हूँ सारी Chicken Stick पर। अच्छे तरीके से आपने इसकी कोटिंग कर लेनी है और देन मैं इसे एग में करूँगी डिप। आप इसी तरह ही कोई खुला बर्तन लें जिसके अंदर इजीली आपकी ये जो Chicken Sticks हैं वो अच्छी तरह आपका एग ऊपर लग जाए। ऑयल पहले ही गर्म था, इसके अंदर मैं अब डालूंगी Chicken Sticks को और आपने इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देना है दोनों साइड से। एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी, देन आपने इसकी साइड को चेंज कर लेना है और आपने इसको जलने बिल्कुल भी नहीं देना। तब तक सेम वैसे ही हम रेडी कर लेते हैं अपनी बाकी Chicken Sticks और इसको भी अंदर शामिल करते जाएंगे ऑयल के और ये बनती जाएंगी।
ये देखें फ्राई हो रही हैं Chicken Sticks. आपने बिल्कुल इसको मीडियम फ्लेम पर रहने देना है, वरना ये जल जाएंगे अगर आप इसकी फ्लेम को तेज़ करेंगे तो। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं Chicken Sticks. अब हम इसे निकालेंगे, डिश आउट करेंगे और फिर मैं आपको दिखाऊंगी इसकी final look. Look at this, कितने कम इंग्रेडिएंट से रेडी हो गई है हमारी Chicken Stick. सो व्यूवर्स, ये देखिए रेडी है हमारी Chicken Sticks. आप इसे बनाएं, अपने बच्चों को भी बना कर दें। ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है और बिल्कुल इजी भी है, जैसे कि आपने देख लिया है कि 10 मिनट में बन भी गई है। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।